इस वीडियो में आज हम पढ़ेंगे paragraph settings in Microsoft Word. Microsoft Word में पैराग्राफ्स की सेटिंग्स कैसे की जाती हैं। आ, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि पैराग्राफ कहते किसको हैं। पैराग्राफ कॉम्बिनेशन होता है दो या दो से ज़्यादा सेंटेंसेस का जो कि किसी यूनिक आइडिया को जाहिर करता है और इसके अंदर एक सिंगल थीम को डिस्कस किया जाता है। यानी कि अगर इसकी एक्चुअल डेफिनेशन की बात की जाए, a distinct section of a piece of writing. जब भी आप कोई पीस ऑफ राइटिंग लिखते हैं, कोई एसे लिख रहे हैं या कोई बुक लिख रहे हैं, उसके अंदर एक ख़ास सेक्शन जो कि डील करता है एक सिंगल थीम के साथ और इसको इंडिकेट किया जाता है एक न्यू लाइन से, इंडेंटेशन से या नंबरिंग से, इसे पैराग्राफ कहते हैं। अब हम इसकी प्रैक्टिकल एग्जांपल करके देखते हैं। माइक्रोसॉफ्ट Word में हम खुद से कुछ पैराग्राफ्स क्रिएट कर लेते हैं ताकि हम उसकी सेटिंग्स अप्लाई करके उसमें देख सकें। हमारे पास एक रैंडम पैराग्राफ जनरेट करने का एक फंक्शन होता है रैंड, और इसके अंदर हम पैरामीटर्स लिखते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मुझे चार पैराग्राफ्स चाहिए तो मैं फोर लिखूंगा, और मुझे कितनी लाइंस की चाहिए पैराग्राफ, कितने सेंटेंसेस होने चाहिए उसमें, हर पैराग्राफ में छः सेंटेंसेस होने चाहिए। तो जैसे ही मैंने एंटर प्रेस किया तो माइक्रोसॉफ्ट Word रैंडमली कुछ पैराग्राफ जनरेट करके मुझे दे देगा। ऐसे ये मेरे पास एक पैराग्राफ है। उसके बाद जो अगला पैराग्राफ है वो न्यू लाइन से स्टार्ट हो रहा है। जैसे कि मैंने बात की कि पैराग्राफ हमेशा न्यू लाइन से शो होता है। अब ये रैंडम पैराग्राफ्स हैं और इसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन डिस्कस की गई है वो सिर्फ एक रैंडम इन्फॉर्मेशन है जिसका हमारा फ़िलहाल उससे कोई ताल्लुक नहीं है। हम फ़िलहाल जो माइक्रोसॉफ्ट Word की फंक्शनैलिटी है उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। तो let's suppose कि यहाँ पे मैं इस पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसके ऊपर हम माइक्रोसॉफ्ट Word की जानिब से पैराग्राफ की सेटिंग्स अप्लाई करके देखते हैं। होम टैब पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको पैराग्राफ का पूरा एक ग्रुप नज़र आएगा। इस पैराग्राफ के इस पूरे ग्रुप के अंदर बहुत सारे हमारे पास कुछ टूल्स मौजूद हैं जिनका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले हम सीखेंगे पैराग्राफ अलाइनमेंट के बारे में। पैराग्राफ अलाइनमेंट में हम ये देखते हैं कि हमारा पैराग्राफ जो है वो लेफ्ट अलाइन है या वो राइट अलाइन है, यानी उसका झुकाव लेफ्ट की तरफ है या राइट की तरफ है, या वो सेंट्रल अलाइन है, यानी कि उसकी पोजीशन सेंटर में ज़्यादा वाज़ेह तौर पे दिखाई दे रही है। तो अलाइनमेंट के हमारे पास यहाँ पे कुछ ऑप्शंस मौजूद हैं। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है लेफ्ट अलाइन। इसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एल। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो लेफ्ट अलाइन हो जाएगा। इसका ऑपोजिट होता है राइट अलाइन। इसके ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूं तो ये राइट अलाइन हो जाएगा, यानी इसका झुकाव राइट की तरफ ज़्यादा होगा और इसमें कुछ स्पेसेस जो हैं वो लेफ्ट की तरफ से छोड़ दी जाएंगी। लेकिन अगर मैं अपने इस पैराग्राफ को सेलेक्ट करता हूं और इसको मैं सेंट्रल अलाइन कर देता हूं तो आप देख सकते हैं कि इसका पूरा व्यू एक सेंट्रल व्यू हमें नज़र आ रहा है। तो ये तीन अलाइनमेंट बेसिक अलाइनमेंट्स हैं। इसके अलावा आपके पास एक और ऑप्शन ये होता है कि आप यहाँ पे पैराग्राफ को सेलेक्ट करें और यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन होता है जस्टिफाई का। इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो माइक्रोसॉफ्ट Word इसको ऑटोमेटिकली जस्टिफाई कर देता है और इसके अंदर जितनी भी स्पेस कवर की जा सकती है वो उसको कवर करता है और जहाँ पे पैराग्राफ हमारा ख़त्म हो जाता है वहाँ पे आके स्पेस हमारी छोड़ दी जाती है। इसे जस्टिफाई कहा जाता है। जस्टिफाई में भी कुछ मज़ीद ऑप्शंस हैं आपके पास, जैसे कि आप यहाँ पे आपके पास लो जस्टिफाई है, मीडियम जस्टिफाई है और हाई जस्टिफाई है। राइट now इसको लो जस्टिफाई रखा गया है, लेकिन अगर मैं इसको मीडियम जस्टिफाई करता हूँ तो थोड़ा सा आप देख रहे हैं कि लफ्ज़ों के दरमियान फासला थोड़ा सा बढ़ गया है। और अगर मैं इस पैराग्राफ को सेलेक्ट करके इसको हाई जस्टिफाई करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि लफ्ज़ों के दरमियान फासला भी बढ़ गया है और इसके अलावा एक पूरी लाइन और दूसरी लाइन के दरमियान फासला भी इंक्रीज़ कर गया है। इसे हाई जस्टिफाई कहा जाता है। तो सिंपली हम इसको फिर से सेलेक्ट करके लेफ्ट अलाइन कर देते हैं, तो यह हो गई हमारी अलाइनमेंट। इसी पैराग्राफ सेक्शन में जो आपने मज़ीद चीज़ें सीखनी है आगे चल के, आ, वो आप बुलेट्स कैसे ऐड की जाते हैं और इसके अलावा नंबरिंग कैसे की जाती है, एडवांस नंबरिंग कैसे की जाती है, इसको हम पैराग्राफ से सेपरेट एक सेक्शन में पढ़ेंगे, क्योंकि पैराग्राफ्स में हमारे पास सेंटेंसेस की कुछ ये लुक आती है, तो इस हवाले से जो सेटिंग्स हैं हमारा फोकस उस चीज़ के ऊपर है। तो यहाँ पे अलाइनमेंट हमने पढ़ ली है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा है left to right text direction. अगर मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और लेफ्ट टू राइट करता हूँ तो देखें ये left to right text direction को शो कर रहा है, लेकिन अगर मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, उसको राइट टू लेफ्ट करता हूँ तो ये टेक्स्ट डायरेक्शन जो है हमें राइट टू लेफ्ट शो कर रहा है। क्योंकि अक्सर औकात अब जब आप उर्दू में टाइप कर रहे होते हैं तो वहाँ पे आपको राइट टू लेफ्ट चलना होता है, तो वहाँ पे आप पैराग्राफ को अक्सर राइट टू लेफ्ट कर लेते हैं, लेकिन चूंकि English लेफ्ट टू राइट होता है तो हम इसको लेफ्ट टू राइट ही रखते हैं। इसके अलावा आप पैराग्राफ को सिलेक्ट करके इसका जो कलर है वो आप चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे डिफरेंट कलर्स हैं जो कि इस पैराग्राफ को शो कर रहे हैं, जैसे इस पैराग्राफ को ग्रीन कलर से शो किया गया है। इसके अलावा आप कलर्स में जाके एडवांस्ड कलर्स में जाते हैं और यहाँ पे आपके पास कुछ custom red green blue values हैं जो कि आप यहाँ पे चेंज करके या किसी भी कलर का हेक्साडेसिमल कोड यहाँ पे एंटर करके वो कलर गेट करके ओके पे क्लिक करेंगे तो वो आपको कलर हासिल हो जाएगा। इसके साथ साथ आप इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करके इसके गिर्द अगर आप कोई बॉर्डर ऐड करना चाहते हैं, इसके बॉटम पे या इसके टॉप पे या लेफ्ट या राइट पे या ऑल बॉर्डर्स पे करेंगे तो पूरा टेक्स्ट जो होगा वो बॉर्डर में डिस्प्ले होगा। और इसके अलावा आपके पास जितने भी बॉर्डर के ऑप्शन हैं वो आप यहाँ से कर सकते हैं ट्राई। और इसके साथ साथ यहाँ पे फ़िलहाल टेबल ड्रॉ करना और ग्रिड लाइन जो है इसका ताल्लुक टेबल के साथ है, ये हम टेबल के टॉपिक में पढ़ेंगे। इसके साथ बॉर्डर्स एंड शेडिंग की एडवांस सेटिंग्स में आके आप कुछ एडवांस बॉर्डर्स हैं वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो उस पैराग्राफ पे अप्लाई होंगे, और उसके अंदर उसका पैराग्राफ, उसका क्या स्टाइल होगा और उसके अंदर आप क्या कलर चूज़ करना चाहते हैं और उसकी क्या विड्थ होगी, ये तमाम चीज़ें आप अप्लाई करेंगे। और आप अप्लाई किस पे कर रहे हैं, पैराग्राफ पे कर रहे हैं। ओके पे क्लिक करेंगे तो देखें ये इसके गिर्द एक खूबसूरत सा बॉर्डर आपने ऐड कर दिया है। तो हमने बॉर्डर कलर और टेक्स्ट डायरेक्शन, अलाइनमेंट, ये तमाम चीज़ें सीख ली हैं इस पैराग्राफ के ऊपर जो हम अप्लाई कर सकते हैं। और इसके इसके अलावा यहाँ पे एक पैराग्राफ मार्कर मौजूद होता है। अगर मैं इसके ऊपर सेलेक्ट, इस पैराग्राफ को सेलेक्ट करता हूँ और इसके ऊपर पैराग्राफ मार्कर ऐड कर देता हूँ तो मुझे पता चलेगा कि ये पैराग्राफ कहाँ पे ख़त्म हो रहा है। इसी तरह अगला पैराग्राफ कहाँ पे ख़त्म हो रहा है। इससे मुझे ये आइडिया हो जाता है कि हमारे इस पूरे टेक्स्ट में कितने पैराग्राफ्स हैं और वो कहाँ पे एंड हो रहे हैं। तो अक्सर इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इम्पॉर्टेंट फीचर जो होता है किसी भी पैराग्राफ का वो ये कि मैं पैराग्राफ को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे आप पैराग्राफ स्पेसिंग ऐड कर सकते हैं। नॉर्मली ये पैराग्राफ स्पेसिंग क्या होती है, एक लाइन और दूसरी लाइन का डिस्टेंस होता है। अगर मैं इसको 1.0 करता हूँ तो देखें डिस्टेंस कम है। जो जो मैं पैराग्राफ स्पेसिंग बढ़ा रहा हूँ ये डिस्टेंस बढ़ता चला जा रहा है। और 3.0 पे आप देख सकते हैं कि एक लाइन और दूसरी लाइन के दरमियान 3.0 जो है वो इतना डिस्टेंस मौजूद है। इसके साथ साथ आप यहाँ पे लाइन स्पेसिंग में जाके फर्दर इसकी सेटिंग्स भी सेट कर सकते हैं। साथ साथ आपको यहाँ पे प्रीव्यू आता रहेगा। सबसे पहले इसके अंदर आती है स्पेसिंग जो कि आप रख सकते हैं यहाँ पे, और फिलहाल हमने यहाँ पे थ्री की स्पेसिंग रखी हुई है। और इसका आप अगर मैं इसको कम कर देता हूँ, वन कर देते हैं, और इसके साथ साथ ये कुछ एडवांस फीचर्स हैं, ये हम इसके बाद जाके पढ़ेंगे। और इसके साथ साथ आप पैराग्राफ में इंडेंटेशन ऐड कर सकते हैं। जैसे ये मेरे पास एक पैराग्राफ है, इसमें अगर मैं राइट इंडेंट करता हूँ तो देखें ये राइट साइड से इसका थोड़ा सा फासला बढ़ गया है। और राइट इंडेंटेशन करेंगे तो ये राइट की तरफ मूव करता चला जाएगा। आप देख रहे हैं कि मैं इसकी इंडेंटेशन बढ़ा रहा हूँ। लेफ्ट इंडेंट करूंगा तो ये यहाँ से कम होता चला जाएगा। तो इसे इंडेंटेशन कहा जाता है, इसे लाइन स्पेसिंग कहा जाता है, ये पैराग्राफ मार्कर है। और ये जो हमारे पास नेक्स्ट फीचर आपको नज़र आ रहा है सॉर्ट का, ये पैराग्राफ पे कैसे अप्लाई होता है ये भी हम इसके बाद सीखेंगे। फिलहाल इस वीडियो में हमने पैराग्राफ की कुछ बेसिक सीख ली हैं कि पैराग्राफ के ऊपर बेसिक सेटिंग्स कैसे अप्लाई की जाती हैं। आने वाली वीडियो में हम एक तो बुलेट्स के बारे में पढ़ेंगे, नंबरिंग के बारे में पढ़ेंगे और इसके अलावा जो है हमने सीखना है वो एडवांस्ड, यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो कुछ एडवांस सेटिंग्स हैं जो कि आप अप्लाई कर सकते हैं अपने पैराग्राफ के ऊपर, इसको भी बाद में डिटेल में पढ़ेंगे। तो आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि माइक्रोसॉफ्ट Word में Paragraph settings किस तरह से की जाती हैं।